नमस्कार दोस्तों, दोस्तों एक बार फिर से स्वागे था आपका अपना चैनल A2J Repairing में दोस्तों यह F&D का Home Theater है और यह बिल्कुल Dead है और मैं आपको बता दू कि यह कारीगर मेरे पास लाया है काम कराने के लिए वह इसमें काम करके देख चुका है फर प्रोग्रम फिर नहीं हुआ तो हमारे पास लाया है तो देखते हैं तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दू कि इसमें लाइन देने के बाद में यह LED जो हमारा glow होता है और glow होने के क्या रीजन है यह भी मैं आपको दिखा देता हूँ यह dead है यह फुला खुला हुआ है तो देख सकते हैं कि यह AC वायर जो हमारा आया हुआ है यह LED जो लगा हुआ है तो इसी लिए LED glow होता है तो सबसे पहले इसमें मैं आपको दिखा दू कि क्या क्या काम किया है तो दोस्तों इसमें जो IC खुला हुआ है देख सकते हैं और यहां का कपलर भी खुला हुआ है मैं कैमरे को जिन करके दिखाता हूँ तो देख सकते हैं यहां का IC भी खुला हुआ है और यहां का एक resistance भी जला हुआ है जो की 1.5 मेगाओं का resistance है देख सकते हैं यह resistance जला हुआ है और यहां का एक MOSFET होता है 7N-60 तो यह भी खुला हुआ है और यह जो भी component खुला हुआ है यह सारा खराब था तो इसको लगाया पर काम नहीं किया और काम नहीं करने का क्या रीजन था वो भी मैं आपको बता देता हूं तो देख सकतेंज हैं यहां पर एक MMD政府 में आपको पाउर गलास दिखाता हूं यह रस्टेंस जो है जला अफर यह so होने के कारण साय तो पता नहीं था जिसके कारण ये set on नहीं कर पाया तो अभी मैं इसमें जैदा दिमाग लगाने वाला नहीं हूँ क्योंकि इसका जो IC होता है वो बहुत ही महंगा होता है यहां का MOSFET भी जो महंगा होता है तो उतना लगाने के बाद में हमारा power supply on होगा की नहीं इसमें भी डाउट है तो इसके लिए इसमें मैं transformer लगा करके set को अन करने वाला हूँ इस तरह का transformer आता है on theater का यह transformer मैं इसमें लगाने वाला हूँ तो यह transformer को कैसे लगाते हैं यह चलिए दखते हैं तो दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आख हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में गोगल में जो बिल का आइकन दिख रहा उसे प्रेस कर अल्मोटिपिकेसन को भी हों क कर ले तक हमारी आने वाली वीडियो अब तक पहुंचे सबसे पहले और दोस्तों यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो बहुत बहुत धाली आए तो यह ट्रांसफर्मर को इसमें लगाने के लिए सबसे पहले आपको क्या गरना है यह जो छोटा वाला संपी तो यह ट्रांसफर्मर को खोलने के बाद में यहाँ पर जो डायोड दिख रहा आपको यह डायोड को भी खोल देना है तो चलिए यह डायोड को भी खोल लेते हैं तो यह डायोड को खोलने के बाद में यह कंडेंसर को खोल भी सकते नहीं भी खोल सकते हैं तो यह कंडेंसर को मैं खोल लेता हूं तो चलिए यह कंडेंसर को मैं खोल लिया हूं और खोलने के बाद में अब क्या करना है यह ट्रांसफर्मर को सबसे पहले box में टाइट करना है तो देख सकते हैं ट्रांसफर्मर को इस तरह से मैं टाइट कर दिया हूँ और अब क्या करना है कि यह कीट में connection करना है ट्रांसफर्मर का तो सबसे पहले यह transformer का primary winding है तो इसका connection कहाँ पर करना है तो देख सकते हैं यहाँ पर एक चौक लगा हुआ है यह चौक पर करना है यहाँ पर तो यह हमारा primary winding का connection हो गया है और अब यह transformer का secondary winding है तो इसका connection कहाँ पर करना है यह आपको ध्यान से देखना है तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर चार point है ठीक है तो चार point में जो बीच वाला दो point है यह दोनों short है और यह किनारे किनारे वाला अलग है मतलग कुल मिला के यहाँ पर तीन connection जाएगा तो यह वाला connection जो हमारा transformer का बीच वाला wire है यह बीच वाले पर कहीं भी जोड़ देना है यह दोनों pin हमारा south है ठीक है और यह transformer का दोनों तरब किनारे किनारे वाला wire है तो यह wire को कहीं भी किनारे में लगा देना है एक wire को मैं यहाँ लगा देता हूँ और एक wire को यहां लगा देता हूँ ठीक है! तो अब यह ट्रास्पर्टर मर का connection हमारा complete हो चुका है और अब यह जैक का कनेक्शन कर देना है तो यह वाला जैक है यहां का है ठीक है, और यह वाला यहां का connection है और ये जैक बूफर के लिए है और अब ये कीट को इसमें सेट कर लेना है इसके बाद में ये मेंस वायर का कनेक्शन करना है अब सबसे पहले ये जैक को सारा जैक को खोल लेते हैं पहले इसमें लगा लेते हैं आज बहुता है और ये सारा जैक को जहां से खुले थे हैं लगा देना है और यह हमारा एसी वार का जो है जे खाए और यह हमारा एसी वार का जेख है तो एसी वार का जेख और यह हमारा एसी वायर का जैक है तो यहां पर यह जैक को लगा देना है और अब यह हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो जुगा है तो अब जो है मैं इसमें लेन देने वाला हूँ और लेन देने के बाद मैं देखते हैं कि यह बज रहा है कि नहीं तो अभी मैं इसमें लेन दे चुका हूँ और लेन देने के बाद मैं देख सकते हैं यहां का लेडी ब्लो चुका है तो यह हमारा जो है इसका फर बज रहा है इसमें स्पीकर मेरे पास अभी नहीं है तो देख सकते हैं बेस इसका जो है निकल रहा है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज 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 हमारे वीडियो को लाइक करें, सेर करें, कुछ सुझा देना तो कमेंट करना न भूलें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद